Welcome to Mastermind of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, उत्पाद पुलिस का एग्जाम है जो आपका 27 फरवरी से होने वाला है फ्रेंड्स, और 27 मार्च को आपका बिहार पुलिस फायरमैन का एग्जाम होने वाला है, सभी को पता है फ्रेंड्स। तो देखिए, मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक से टॉपिक वाइज जीके करा देता हूँ। ये सभी टॉपिक से कोई भी प्रतियोगिता परीक्षा हो उसमें प्रश्न अवश्य पूछा जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसी तरह से कुछ टॉपिक वाइज मैं आपको जीके जीएस प्रोवाइड करा देता हूँ, जो सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। और ये सब टॉपिक से हर हाल में आपको प्रश्न पूछा ही जाता है फ्रेंड्स, इसलिए वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करके हमें बताइएगा फ्रेंड्स कि टॉपिक वाइज जीके जीएस आप लोग को कैसा लगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन समय से मिलता रहे। और ये सब प्रश्न है जो फ्रेंड्स आपका टॉपिक वाइज एप्लीकेशन पर भी मिल जाएगा, तो पीडीएफ की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा और जब भी मन चाहेगा फ्रेंड्स, जब जी चाहेगा तब इसको आप रिवीजन कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स आपका UNO के बारे में, यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में, ठीक है। तो इससे आपका जितना भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनता था सभी को एक ही वीडियो में इंक्लूड किए हैं फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? गेस करते चलिएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला का ए, 24 अक्टूबर 1945 ईस्वी को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी, इसलिए प्रत्येक वर्ष 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ स्थापना दिवस के रूप में भी मनाते हैं, ठीक है। पहला का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन आपका है कि संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ अर्थात UNO का मुख्यालय कहाँ स्थित है? गेस करते चलिएगा। तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है फ्रेंड्स? दूसरा का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका न्यूयॉर्क शहर में, जो अमेरिका में पड़ता है। तीसरा नंबर सवाल देखिए, तीसरा नंबर सवाल आपका है कि संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र शब्द किसने दिया था? ये संयुक्त राष्ट्र शब्द है जो किसने दिया था? तो तीन का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सी, अमेरिकी राष्ट्रपति थे जिनका नाम था फ्रैंकलिन रूजवेल्ट, इन्होंने ही संयुक्त राष्ट्र शब्द दिया था। तो तीसरा का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा। चौथा नंबर सवाल देखिए कि जून 1945 में 50 देशों के प्रतिनिधियों ने कहाँ संयुक्त राष्ट्र के चार्टर के लिए ड्राफ्ट यानी प्रारूप तैयार किया था? तो किस जगह पर इसका ड्राफ्ट तैयार किया गया था? गेस कीजिए। चार का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स सैन फ्रांसिस्को में इसका आपका प्रारूप अर्थात चार्टर तैयार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि 1945 में जब संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी उस समय सदस्य देश कितने थे? उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ पैंतालीस में जो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी फ्रेंड्स, तो उस समय जो इसके सदस्य देश टोटल कितने थे? पाँच का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, कितने? इक्यावन देश थे। उस समय कितने टोटल देश थे? तो इक्यावन देश थे। अगला सवाल को देखते हैं कि कितने देश के प्रतिनिधियों द्वारा संयुक्त राष्ट्र संघ के स्थापना चार्टर पर 26 जून 1945 को हस्ताक्षर किए गए थे, ठीक है। तो देखिए इसमें इसका करेक्ट आंसर होगा छः का ऑप्शन नंबर ए। सदस्य तो शामिल थे फ्रेंड्स कितना टोटल इक्यावन, लेकिन एक देश है जो बाद में इसमें हस्ताक्षर किए थे। तो इस तरह से क्वेश्चन अगर पूछा जाएगा फ्रेंड्स तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। सात नंबर सवाल है, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव का नाम क्या है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव का नाम बताएं। सात का जो करेक्ट आंसर होगा friends Trygve Lie, option number C इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर सवाल देखें, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव ट्रिगवेली किस देश के थे? जो संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव बने थे ट्रिगवेली, वो किस देश के रहने वाले थे? तो आठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ये नॉर्वे के रहने वाले थे। अगला क्वेश्चन को देखें, आठ नौ नंबर क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की अवधि क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। संयुक्त राष्ट्र संघ के जो महासचिव होते हैं वो कि, उनकी कार्यकाल की अवधि कितनी होती है? नौ नंबर सवाल का correct answer option number B होगा, पाँच वर्ष की होती है। अगला सवाल देखिए दस नंबर, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम एशियाई महासचिव का नाम क्या है? ठीक है, प्रथम एशियाई प्रथम महासचिव जो एशिया महादेश के रहने वाले थे, तो दस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका हो जाएगा option number C, U Thant इनका नाम था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अस्थायी सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य देशों की संख्या कितना है फ्रेंड्स, गेस कीजिए। ग्यारह का करेक्ट आंसर होगा, कितना है टोटल पाँच, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल को देखिए, बारह नंबर सवाल आपका है, संयुक्त राष्ट्र में अस्थायी सदस्य की संख्या कितनी है? यानी अस्थायी सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो बारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा, गेस कीजिए फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। बारह का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ऑप्शन नंबर बी टोटल कितना है तो आपका दस हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तेरह नंबर सवाल को देखिए, तेरह नंबर सवाल आपका है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य में सम्मिलित है। अभी हमने देखा फ्रेंड्स कि संयुक्त राष्ट्र संघ में सुरक्षा परिषद में टोटल कितने देश शामिल हैं, तो पांच अस्थायी देश हैं ना, पांच अस्थायी देश हैं, वो कौन कौन है? तो आपका तेरह नंबर सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो तेरह का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यूएसए यानी अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम दो हो गया फ्रेंड्स, रूस तीन हो गया, चीन चार हो गया और पांचवा देश है आपका फ्रांस है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा तेरह का। चौदह नंबर सवाल को देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग कितने हैं, गेस कीजिए। तो चौदह का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। टोटल कितने अंग हैं, तो छह अंग है जो संयुक्त राष्ट्र संघ के हैं। अगला सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स, पंद्रह नंबर सवाल, संयुक्त राष्ट्र संघ कार्यपाल कार्यालय की कार्यकारी भाषा कौन सी है?
पंद्रह नंबर सवाल, ये भी टॉप मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पूछा जाता है एग्जाम में कि संयुक्त राष्ट्र संघ कार्यालय की कार्यकारी भाषा कौन है? तो पंद्रह का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, अंग्रेजी और फ्रेंच इसका है जो कार्यकारी भाषा है, ठीक है। कार्यालय की कार्यकारी भाषा क्या है? तो अंग्रेजी और फ्रेंच। अगला सवाल है फ्रेंड्स कि निम्न में से कौन सी भाषा संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा नहीं है? तो सोलह नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स जर्मन है जो आपका संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा नहीं है। अगला सवाल को देखें, अगला सवाल आपका है कि भारत कब संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य देश बना था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। भारत है जो कब UNO का सदस्य बना था? तो सत्रह का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में भारत है जो इसका सदस्य देश बना था। अठारह नंबर सवाल को देखिए, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य देश कितने हैं? तो वर्तमान में अभी देखा जाए फ्रेंड्स तो कितना वन नाइन थ्री यानी कि एक सौ तिरानवे देश हैं। तो option number D, option number आपका अठारह का डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर सवाल को देखें कि कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवा सदस्य बना है? तो कौन बना है? उन्नीस का करेक्ट आंसर तो ये आपका दक्षिण सूडान है जो बना है, ठीक है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर सवाल को देखें, दक्षिण सूडान संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना? दक्षिण सूडान जो आपको कितना एक सौ तिरानवा देश बना है, तो ये कब बना है? तो बीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी दो हज़ार ग्यारह में बना है। चलिए इक्कीस नंबर सवाल को देखें कि संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे? इक्कीस का गेस कीजिए, तो इसका correct answer option number C होगा, अटल बिहारी वाजपेयी हैं जो प्रथम बार आपका संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण दिए थे। बाईस नंबर सवाल को देखिए, बाईस नंबर सवाल है संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण अटल बिहारी वाजपेयी ने कब दिया था? तो बाईस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए चार अक्टूबर उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी को अटल बिहारी वाजपेयी ने हिंदी में पहली बार भाषण दिए थे। तेईस नंबर सवाल को देखें, किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र संघ को शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स, किस वर्ष है जो संयुक्त राष्ट्र संघ को शांति के लिए नोबेल प्राइज दिया गया था? तो तेईस का correct answer option number C दो हज़ार एक में आपको UNO को नोबेल पुरस्कार शांति के लिए दिया गया था। चौबीस नंबर सवाल देखिए, दो हज़ार एक में संयुक्त राष्ट्र संघ को जब नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था उस समय महासचिव कौन थे? तो चौबीस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स कॉफी आनंद, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौबीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। चलिए पच्चीस नंबर सवाल को देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान में महासचिव कौन है? दो हज़ार इक्कीस यानी कि वर्तमान में अभी भी है वो, तो पच्चीस का correct answer option number B होगा, एंटोनियो गुटरेस हैं जो वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव हैं।
अगला सवाल है फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान में महासचिव एंटोनियो गुटरेस किस देश के निवासी है? जो वर्तमान में फ्रेंड्स आपका संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव हैं एंटोनियो गुटरेस, ये किस देश के रहने वाले हैं, यही क्वेश्चन है। तो ये इसका गेस कीजिए, तो ये आपका पुर्तगाल के रहने वाले हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए सत्ताईस नंबर सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव एंटोनियो गुटरेस को कौन से नंबर के महासचिव है? ये भी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, कैवें नंबर के महासचिव है? तो ये देखिए अभी नौवें नंबर के हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्ताईस का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। कैवें नंबर के हैं फ्रेंड्स? तो नौवें हैं। चलिए अट्ठाईस नंबर सवाल को देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ में वीटो का क्या अर्थ होता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। तो देखिए इसमें वीटो का अर्थ होता है option number A correct answer, मैं निषेध करता हूँ, ठीक है, यानी निषेधात्मक वोट इसका अर्थ भी होता है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ में वीटो का क्या होता है? तो यही ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, मैं निषेध करता हूँ या तो निषेधात्मक वोट होता है। अट्ठाईस उनतीस नंबर सवाल को देखिए, कौन से दो देश संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य नहीं है? ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर गेस कीजिए उनतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। तो वेटिकन सिटी और ताइवान है जो आपका फ्रेंड्स संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य नहीं है। तो उनतीस का correct answer option number A हो जाएगा। तीस नंबर सवाल देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी ने संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अधिवेशन में उन्नीस सौ सतहत्तर में हिंदी में भाषण दिया था? इनसे संबंधित देखिए आपका तीन क्वेश्चन बनता है फ्रेंड्स, एक तो कब दिए थे और कौन दिया था, तो ये क्लियर हो गया आपका, उन्नीस सौ सतहत्तर में दिए थे। देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रथम बार हिंदी में भाषण कौन दिया था? तो अटल बिहारी वाजपेयी। कब दिए थे फ्रेंड्स? तो उन्नीस सौ सतहत्तर में, लेकिन कौन से अधिवेशन में दिए थे? तो तीस का जो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए बत्तीसवें में दिए थे। ठीक है, कब दिए थे? बत्तीसवें में। अगला सवाल को देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये देखिए क्वेश्चन बार बार आता है, इकतीस का गेस कीजिए, तो ये आपका नीदरलैंड के द हेग में है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बत्तीस नंबर सवाल देखें कि संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो बत्तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा के द्वारा संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव की नियुक्ति की जाती है। आपका वीवीआई क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सभी लोग इसको जरूर याद रखिएगा। अगला सवाल को देखिए, तैंतीस number, parliament of the world, विश्व का संसद किसे कहा जाता है? चलिए गेस कीजिए फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? विश्व का संसद किसे कहा जाता है? तैंतीस का correct answer option number C होगा, जनरल असेंबली को विश्व का पार्लिया विश्व का संसद अर्थात पार्लियामेंट ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता है। तो तैंतीस का correct answer option number C हो जाएगा। चौंतीस नंबर सवाल, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या टोटल कितनी होती है? तो आपका संख्या पंद्रह होती है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या आपका टोटल पंद्रह होता है। अब इसके कार्यकाल कितना होता है? तो गेस कीजिए, पैंतीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ए नौ वर्ष के लिए होता है। ठीक है फ्रेंड्स, सभी लोग याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या पंद्रह है और इनका कार्यकाल कितने वर्ष की होता है? तो नाइन वर्ष का यानी नौ वर्ष का होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तीस, छत्तीस नंबर सवाल देखिए फ्रेंड्स, छत्तीस नंबर सवाल है, सुरक्षा परिषद में वीटो निषेधा का निषेधा निषेधाकार का अधिकार किसके पास होता है? ठीक है फ्रेंड्स, यानी सुरक्षा परिषद में वीटो का अधिकार किसके पास होता है, यही क्वेश्चन आपका है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, जो अस्थायी सदस्य है उन्हीं के पास वो होता है। तो अस्थायी सदस्य देशों की संख्या कितनी बताया था मैंने, पाँच बताया था फ्रेंड्स, तो उन्हीं के पास है जो वीटो पावर होता है। सैंतीस नंबर, सर्वप्रथम वीटो पावर का इस्तेमाल किस देश ने किया था? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सर्वप्रथम वीटो पावर का इस्तेमाल किसने किया था? तो सर्वप्रथम जो किया था फ्रेंड्स अमेरिका ने किया था। सर्वप्रथम वीटो पावर का इस्तेमाल उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में किसने किया था? तो अमेरिका ने किया था। एक क्वेश्चन है फ्रेंड्स यहाँ पर कि सबसे अधिक बार वीटो पावर का इस्तेमाल किस देश ने किया था? ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें आपका अक्सर विद्यार्थी कंफ्यूज होते हैं। तो देखिए अभी हम लोग ने क्या देखा कि सर्वप्रथम वीटो पावर का इस्तेमाल किसने किया था, पहला बार इस्तेमाल किया था तो अमेरिका ने किया था, लेकिन सबसे ज़्यादा वीटो पावर का प्रयोग किसने किया है, इस्तेमाल किसने किया है, तो रसिया हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी अड़तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनचालीस नंबर सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र के प्रतीक चिन्ह में किसकी दो शाखाएं हैं? तो देखिए इसका गेस करेक्ट आंसर होगा क्या फ्रेंड्स, गेस कीजिए। तो इसका ऑप्शन नंबर सी, उनचालीस का option number C correct answer होगा, जैतून का है फ्रेंड्स, जिसे ओलाइव भी कहा जाता है अंग्रेजी में। अगला सवाल को देखें, संयुक्त राष्ट्र संघ का संयुक्त राष्ट्र का अंग सचिवालय का अध्यक्ष कौन होता है? चालीस का correct answer option number B, संयुक्त राष्ट्र महासचिव होते हैं। इकतालीस नंबर सवाल देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी ने जिस समय संयुक्त राष्ट्र में हिंदी में भाषण दिया था उस समय वे भारत के क्या थे? इंपॉर्टेंट है, कब दिए थे फ्रेंड्स? उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में दिए थे और हिंदी में दिए थे, तो उस समय वो क्या थे? इकतालीस का correct answer option number A विदेश मंत्री थे, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र संघ की लाइब्रेरी का क्या नाम है? बयालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो देखिए जो संयुक्त राष्ट्र संघ का UNO की लाइब्रेरी है उसका नाम क्या है? तो option number B Hammarskjold library उनका नाम है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तैंतालीस नंबर सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस हर साल कब मनाया जाता है? शुरू फर्स्ट क्वेश्चन में हम लोग देखे थे फ्रेंड्स, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी, इसलिए चौबीस अक्टूबर को हर एक साल संयुक्त राष्ट्र संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ स्थापना दिवस के रूप में मनाते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौवालीस नंबर सवाल देखें, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है? ये भी टॉप मोस्ट बीवाई सवाल है, गेस कीजिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा तैंतालीस का। तो संयुक्त राष्ट्र संघ जो की स्थापना हुई थी फ्रेंड्स आपका द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचालीस। याद करिए उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस तक आपका छह वर्ष तक द्वितीय विश्व चला था, जिसमें क्या हुआ था फ्रेंड्स, बहुत ही जान माल की क्षति हुई थी। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान के दौरान ही आपको अमेरिका ने 6 अगस्त 1945, सभी को पता होगा 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर और 9 अगस्त 1945 ईस्वी को आपका कहाँ नागासाकी पर परमाणु बम, एटम बम से हमला किया था फ्रेंड्स, जिसमें जो कि बहुत ही विध्वंसकारी था, उसमें बहुत बहुत लोगों की जान भी गई थी और जान माल की बहुत क्षति हुई थी, ठीक है। तो ये द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ये हुआ था फ्रेंड्स। तो इसका देखिए उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो इसका जो आपका मुख्य उद्देश्य है विश्व शांति एवं सुरक्षा, ठीक है। विश्व में शांति और सुरक्षा कायम रखना संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना का ही मुख्य उद्देश्य है। अगला सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग को दुनिया का पुलिसमैन कहा जाता है? टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है, सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए फ्रेंड्स। तो सुरक्षा परिषद 45 का करेक्ट आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर सी, सुरक्षा परिषद को दुनिया का पुलिसमैन कहा जाता है। Option number C correct answer होगा। छियालीस नंबर सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्य मुख्यालय के लिए किसने जमीन दान में दी थी? जी हाँ, संयुक्त राष्ट्र संघ के मुख्यालय के लिए जमीन है जो दान में दिया गया था, गया था तो किसने दिया था ये? तो option number B John D Rockefeller ने इसके लिए जमीन को दान दिया था। सैंतालीस नंबर सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के ध्वज को अपनाया गया था, UNO को ध्वज का कब, UNO के ध्वज को कब अपनाया गया था? तो सैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इसको अपनाया गया था। स्थापना 1945 में हुआ था, दो साल बाद इसका ध्वज को अपनाया गया था। ऑप्शन नंबर ए सैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र संघ का नाम किसने दिया था? इसका नामकरण किसने किया था, नाम किसने दिया था? तो यही आपका 48 का correct answer option number D हो जाएगा, फ्रैंकलिन रूजवेल्ट जो कि अमेरिकी राष्ट्रपति थे। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उनचास नंबर सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ की पहली बैठक कहाँ हुई थी? तो इसकी देखिए पहली बैठक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। इसकी पहली बैठक जो हुआ था फ्रेंड्स लंदन में हुआ था, याद रखिएगा। उनचास का करेक्ट आंसर सी होगा। संयुक्त राष्ट्र संघ की जो पहली बैठक का आयोजन किया गया था कहाँ, तो आपका लंदन में किया गया था। पचास नंबर सवाल को देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ की पहली बैठक लंदन में कब हुई थी? देखिए संयुक्त राष्ट्र से संबंधित टोटल हम अड़सठ प्रश्न आप लोग को प्रोवाइड करा रहा हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता था सभी एक ही वीडियो में मैं कवर करके बता रहा हूँ। और इसका पीडीएफ के लिए आप लोग डिमांड करिएगा फ्रेंड्स, तो मैं बता चुका हूँ कि एप्लीकेशन में ये सब टॉपिक वाइज जीके मिल जाएगा, पीडीएफ की आपको कोई कोई ज़रूरत नहीं रहेगी फ्रेंड्स। आप जब भी मन करेगा आप एप्लीकेशन में वहाँ पर जाकर रिवीजन कर सकते हैं। तो ये सब क्वेश्चन आपको पीडीएफ में भी प्रोवाइड करा दिया गया है, एप्लीकेशन में भी प्रोवाइड करा दिया गया फ्रेंड्स। और एक से दो दिन में आपको एप्लीकेशन मैं पब्लिश कर दूंगा, फिर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए तो 50 नंबर सवाल आपका है, संयुक्त राष्ट्र संघ की पहली बैठक लंदन में कब हुई थी? तो 50 का correct answer option number C 10 जनवरी 1946 ईस्वी को संयुक्त राष्ट्र संघ की पहली बैठक का आयोजन किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इक्यावन नंबर सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना कब हुई थी?
जिसका मुख्यालय द हेग में है फ्रेंड्स, अभी मैंने बताया था। तो इक्यावन का correct answer option number C होगा, तीन अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की स्थापना की गई थी। बावन नंबर सवाल को देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान चार्टर में कितने अध्याय और अनुच्छेद है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए जो संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान है तो उसके चार्टर में कितने अध्याय और कितने अनुच्छेद हैं? तो बावन का correct answer option number B होगा। उसमें टोटल उन्नीस अध्याय हैं और अनुच्छेदों की संख्या कितना है? तो एक सौ ग्यारह है। अगला सवाल है फ्रेंड्स आपका कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में पहले भारतीय न्यायाधीश कौन थे? ये भी इंपॉर्टेंट है। जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के पहले भारतीय न्यायाधीश बनने वाले कौन थे? तो तिरपन का करेक्ट आंसर नागेंद्र सिंह हो जाएगा। चलिए चौवन नंबर सवाल को देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ की कार्य, कार्य, कार्यपालिका को क्या कहा जाता है? संयुक्त राष्ट्र संघ की जो कार्यपालिका है उसे क्या कहा जाता है? तो चौवन का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो ऑप्शन नंबर ए इसका सुरक्षा परिषद कहा जाता है। पचपन नंबर सवाल देखिए कि प्रति वर्ष कब महासभा के सम्मेलन होता है? ये भी इंपॉर्टेंट है। महा प्रतिवर्ष कब महासभा के सम्मेलन होता है? तो पचपन का जो करेक्ट आंसर है फ्रेंड्स आपका सितंबर महीना में होता है, ठीक है। आपका संयुक्त राष्ट्र संघ है उसमें महासभा का जो सम्मेलन होता है वो सितंबर मास में होता है। तो ऑप्शन नंबर डी पचपन का करेक्ट आंसर होगा। छप्पन नंबर सवाल को देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने ऑब्जर्वर देश हैं? तो देखिए ऑब्जर्वर देशों की संख्या छप्पन का correct answer option number A होगा फ्रेंड्स दो है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। संतावन नंबर सवाल, संयुक्त राष्ट्र संघ ने कब अपने झंडे को स्वीकार किया था? तो संतावन का correct answer option number C उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को संयुक्त राष्ट्र संघ ने अपने झंडे को स्वीकार किया था। अंठावन नंबर सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ का बजट कौन पेश करता है? तो अंठावन का करेक्ट आंसर ये महासचिव हैं जो आपका संयुक्त राष्ट्र संघ का बजट पेश करते हैं। तो अंठावन का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। उनसठ नंबर सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के आठवें महासचिव बान की मून किस देश के थे? ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए अभी जो वर्तमान में है गुटरेस वो तो कै में थे, नौवें सचिव है, अभी मैंने पढ़ा ऊपर बता चुका हूँ। इसके पहले जो थे आठवें में आपका बान की मून वो किस देश के रहने वाले थे जो आठवें महासचिव थे? उनसठ का correct answer option number D होगा, दक्षिण कोरिया के रहने वाले थे बान की मून, आप लोग नाम सुने होंगे। अगला सवाल है साठ नंबर सवाल है, किस संयुक्त राष्ट्र महासचिव की मृत्यु उनके कार्यकाल के दौरान हो गई थी? कौन महासचिव थे जिनकी मृत्यु कार्यकाल के दौरान ही हो गए थे हो गई थी? तो साठ का जो करेक्ट आंसर है option number D Dag Hammarskjold का, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इकसठ नंबर सवाल को देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग ने एक नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे से अपने कार्य को औपचारिक रूप से निलंबित कर दिया गया है कर दिया है? तो देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ के कौन सा अंग है जो अभी उन्नीस सौ चौरानवे से औपचारिक रूप से काम करना बंद कर दिया है? तो इकसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा न्याय परिषद, ठीक है। अगला सवाल को देखिए, बासठ नंबर सवाल, संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले अफ्रीकी महासचिव का क्या नाम है? तो बासठ का correct answer option number C होगा, उनका नाम है बाउट्रोस घाली ये पहले अफ्रीकी महासचिव बने थे। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। तिरसठ नंबर सवाल को देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ घोषणा पत्र का मूल प्रति कहाँ सुरक्षित रखी गई है? तिरसठ का करेक्ट आंसर होगा ये अमेरिका के राष्ट्रीय पुरालेखार में सुरक्षित रखा गया है। तिरसठ का करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। चौंसठ नंबर सवाल के देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर में कुल कितने शब्द, अध्याय व धाराएं हैं? चौंसठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है फ्रेंड्स, आपका संयुक्त संयुक्त राष्ट्र संघ के जो चार्टर है उसमें कुल कुल कितने शब्द हैं फ्रेंड्स, तो शब्दों की संख्या आपका कितना है, तो एक इतना हो गया, और उनतीस अध्याय हैं, और आपका धाराएं कितने हैं टोटल, तो एक सौ इक्कीस धाराएं हैं। तो चौंसठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। पैंसठ नंबर सवाल को देखिए, पैंसठ नंबर सवाल आपका है, संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा को संसार की नगर सभा किसने कहा था? तो संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा के संसार की नगर सभा किसने कहा था? तो पैंसठ का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सुमा उनका नाम था। क्या था? सुमा। छियासठ नंबर सवाल को देखिए, सुरक्षा परिषद को संयुक्त राष्ट्र संघ की कुंजी किसने कहा था? तो कुंजी किसने कहा था सुरक्षा परिषद को संयुक्त राष्ट्र संघ की? तो ये पामर और पार्किंस ने कहा था। यानी पैंसठ छियासठ का correct answer option number A हो जाएगा। सड़सठ नंबर सवाल देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के किस धारा में वीटो पावर के बारे में बताया गया? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है सड़सठ का। तो देखिए धारा सत्ताईस याद रखिए फ्रेंड्स, धारा सत्ताईस में वीटो पावर के बारे में जिक्र मिलता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए सड़सठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आज का लास्ट सवाल देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला सदस्य कौन थी? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला सदस्य कौन थी? तो अड़सठ का correct answer option number C Vijay Lakshmi Pandit थी, जो संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला सदस्य थी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आपका UNO UNO, ठीक है फ्रेंड्स, अर्थात आपका संयुक्त राष्ट्र संघ की संयुक्त राष्ट्र संघ से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न था सभी को एक वीडियो में अड़सठ प्रश्न मैं आप लोगों को प्रोवाइड किया फ्रेंड्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे कोई भी एग्जाम हो उसमें एक प्रश्न, एक या दो प्रश्न पूछा जाता है। ठीक है, तो इस, इसका रिवीजन आप लोग जरूर कर लें। और इसका फ्रेंड्स पीडीएफ के लिए तो आपका मैं बता चुका हूं कि एक दो दिन में एप्लीकेशन पब्लिश हो जाएगा, तो उसमें उसमें ये सब क्वेश्चन डाला हुआ है। तो अभी देखिए फ्रेंड्स, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उससे मैं आपको कुछ करवा देता हूँ। उससे जैसे कि आपका हो गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से अनुच्छेद से हो गया फ्रेंड्स, तो ये सब जो मेन मेन टॉपिक है उससे पचास पचास साठ साठ प्रश्न जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में बार बार पूछा गया, उसका मैं रिवीजन आप लोग को करवा देता हूँ। और फिर इसका आपको रिवीजन करने के लिए पीडीएफ में, पीडीएफ के लिए आपको एप्लीकेशन पर जाकर के भी वहाँ पर रिवीजन कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए thank you, धन्यवाद।